नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, बड़ी खबर है, महाराष्ट्र में भी OPS. भाजपा एवं शिंदे गुट में मतभेद, CM बोले सरकार सकारात्मक है, यानी कि अब महाराष्ट्र में भी पुरानी पेंशन मिल सकती है। OPS पर केवल bjp असहमत है, वहां की सब सहमत है। देखो यहाँ पर एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री, उन्होंने कहा कि पुरानी पेंशन योजना को लेकर हमारी सरकार सकारात्मक है, राज्य का शिक्षा विभाग पुरानी पेंशन का अध्ययन कर रहा है। वहीं जो उप मुख्यमंत्री है देवेंद्र फडणवीस bjp के, उन्होंने कहा है कि पुरानी पेंशन की मांग अव्यवहारिक है, सरकारी खजाने पर आर्थिक बोझ डालने वाली है। तो दोस्तों विस्तार से पूरी खबर जानेंगे। समस्त राज्यों के समस्त कर्मचारी देखें, महाराष्ट्र के अंदर विशेष रूप से देखें क्योंकि ये महाराष्ट्र की बात हो रही है। जिस प्रकार से समस्त राज्य धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे तो फिर एक न दिन केंद्र को भी लागू करना पड़ेगा, इसलिए समस्त राज्यों के कर्मचारी जरूर देखें। आइए जानते हैं let's go. सरकारी कर्मचारियों एवं शिक्षकों ने पुरानी पेंशन की मांग को लेकर सरकार पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। हालांकि इस पर सरकार में शामिल भाजपा और शिवसेना शिंदे गुट में मतभेद देखने को मिला है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा है कि पुरानी पेंशन को लेकर सरकार सकारात्मक है, जबकि उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पुरानी पेंशन की मांग को खारिज करते हुए दिवालखोरी की आशंका जता चुके हैं। पुरानी पेंशन योजना पूरे देश में राजनीतिक मुद्दा बनता जा रहा है। इसकी मांग को लेकर राज्य सरकार के कर्मचारी आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। कर्मचारियों ने चेतावनी दी भी दी है कि यदि पुरानी पेंशन को लागू नहीं किया गया तो वे मार्च महीने में हड़ताल पर जा सकते हैं। इस चेतावनी को लेकर सरकार पशुपेश में पड़ गई है। मुख्यमंत्री शिंदे ने कहा है कि पुरानी पेंशन योजना को लेकर हमारी सरकार सकारात्मक है। राज्य का शिक्षा विभाग पुरानी पेंशन योजना का अध्ययन कर रहा है। कयास लगाया जा रहा है कि शिक्षकों एवं सरकारी कर्मचारियों की पेंशन के संदर्भ में सरकार जल्द ही निर्णय ले सकती है। एक लाख दस हजार करोड़ रुपए का बोझ। विधानमंडल के अधिवेशन के उप मुख्यमंत्री फडणवीस ने विधानसभा में कहा था कि पुरानी पेंशन योजना को लागू करने पर राज्य दिवालाखोरी की तरफ जा सकता है। इसी को देखते हुए इस योजना को रद्द किया गया था। इस पेंशन योजना की वजह से राज्य सरकार की तिजोरी पर एक लाख दस हजार करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। यह पुरानी पेंशन योजना, बता दें कि पुरानी पेंशन योजना के तहत कर्मचारियों को निर्धारित पेंशन मिलती है। इसके तहत कर्मचारी पेंशन के रूप में प्राप्त अंतिम वेतन की पचास प्रतिशत राशि का हकदार होता है। पेंशन राशि राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत अंशदायी है, जो दो हज़ार चार से प्रभावी है। तो दोस्तों इसका सीधा सा मतलब ये है कि bjp जो है पुरानी पेंशन के विरोध में है, बाकी अन्य पार्टियां इसके समर्थन में हैं।